ओहो, तो क्या करोगे, जैसे कि आप देख सकते हो मैं हूँ आउटडोर में और आप देख सकते हो यार बारिश का मौसम चालू है। और मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि मैं Boya M1 mic का रिव्यू दूंगा। इसके लिए मुझे आउटडोर में शूट करना था क्योंकि घर में इस माइक का रिव्यू देने के लिए और शूट नहीं कर सकता था, इसलिए मैं आउटडोर में आया हूँ। और तीन चार दिन से बहुत बारिश चालू थी तो इसके लिए थोड़ा वीडियो लेट हो गया, उसके लिए सॉरी। और Boya M1 mic की अनबॉक्सिंग आपने नहीं देखी होगी तो लिंक आपको आई बटन में मिल जाएगा। तो ये वीडियो थोड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है, मैं आपको रिव्यू देने वाले हूँ Boya M1 mic का। और हाथ में आप देख रहे हो मेरे और एक माइक, इससे मैं पहले सारे वीडियो शूट करता था और इसकी वायर थोड़ी छोटी है तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता दूंगा। और बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो माइक खरीद नहीं सकते पर उनको यूट्यूब चलाना पड़ता है, सोशल मीडिया का कोई भी प्लेटफॉर्म चलाना पड़ता है, तो यार उनके लिए भी मैं मोबाइल के ऑडियो से भी आ, एक रिकॉर्ड करके दिखाऊंगा कि आपके लिए क्या बेस्ट है, माइक बेस्ट है या मोबाइल की ऑडियो क्वालिटी बेस्ट है। तो मेरा नाम है manal patil और आप देख रहे हैं manal tuber। तो बिना वक्त गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप अभी देख सकते हो मैंने लगाया है Boya M1 mic और उधर मोबाइल को कनेक्ट किया है। तो यार मोबाइल को मैंने कनेक्ट किया है तो आप देख सकते हो कि साइड का जो रिफ्लेक्शन आवाज़ होता है वो आपको ज़्यादा नहीं आ रहा है, ज़्यादा इको नहीं हो रहा है। और जो साउंड क्वालिटी है वो भी कितना भी दूर जाओ आपको एकदम अच्छी सुनाई दे रही है। अभी मैं मोबाइल Boya M1 mic का जो प्लग होता है वो मोबाइल से निकाल देता हूँ और अभी आपको सुनाने वाला हूँ कि मोबाइल से ऑडियो से कैसे साउंड आता है। और मैं बहुत दूर खड़ा हूँ तो आपको कैसे प्लग, जैसे कि आपने देखा मैंने प्लग निकाल दिया है Boya M1 mic का और मैं बहुत दूर खड़ा हूँ और मोबाइल के ऑडियो से अभी वीडियो शूट हो रहा है। तो आप देख सकते हो साइड का बहुत इको हो रहा है आवाज़, और मैं बहुत दूर खड़ा हूँ तो मेरी आवाज़ आप तक ज़्यादा पहुँच भी नहीं रही है। तो अभी मैं क्लोज आता हूँ तो अभी आप देख सकते हो मेरी आवाज़ तो आपकी तरफ पहुँच रही है पर बहुत साइड से इको हो रहा है। तो अभी मैं क्लोज हूँ, फिर मैं आपको एक प्लग लगा के दिखाता हूँ Boya M1 mic का और फिर आप साउंड सुनो। जैसे कि अभी मैंने Boya M1 mic का प्लग जो मोबाइल को कनेक्ट किया है तो आप अभी मेरी आवाज़ सुन रहे हो कि कितनी अच्छी साउंड क्वालिटी आ रही है। साइड का आवाज़ इको भी नहीं हो रहा है, मेरा आवाज़ आपकी तरफ एकदम अच्छे से पहुंच रहा है। तो अभी मैं फिर से और एक बार प्लग निकाल देता हूँ और फिर आप देखो, जैसे कि मैंने और एक बार प्लग निकाल दिया है और अभी शूट हो रहा है वीडियो मोबाइल के वीडियो से और इसमें कोई एडिटिंग नहीं है, ये ओरिजिनल ही साउंड है। मैंने इसमें ओरिजिनल ही साउंड डाला है क्योंकि आपको बताने के लिए। तो मोबाइल के शूट से आप देख सकते हो बहुत साइड का आवाज़ इको हो रहा है और Boya M1 mic के शूट से आप देख सकते हो आपको साउंड क्वालिटी एकदम अच्छी मिलती है। तो अभी मैं बात करने वाला हूँ, जैसे कि आप मेरे हाथ में ये छोटा माइक देख रहे हो, जैसे कि मैंने बोला ये माइक से मैं पहले वीडियो शूट करता था। तो ये माइक का अभी देखते हैं इससे आपको क्या दिक्कत आती है। तो अभी मैं Boya M1 mic का प्लग निकाल के ये माइक को मोबाइल से कनेक्ट करता हूँ और देखते हैं इस माइक का साउंड क्वालिटी कैसा है।
तो अभी जो मेरा आवाज़ सुन रहे हो तो ये मैंने छोटा माइक जो था मेरे पास वो कनेक्ट किया है और इसकी वायर बहुत छोटी है, तो यार मैं ज़्यादा दूर तक नहीं जा सकता हूँ। देख सकते हो आप कि कितना मुझे दिक्कत हो रही है इसमें। तो इसलिए मैं पहले जो वीडियो बनाता था वो बहुत क्लोज रेंज में बनाता था, क्योंकि मेरे पास ये माइक था। और आप देख सकते हो मोबाइल के ऑडियो से कितना आवाज़ इको हो रहा है, तो ये माइक से ही मुझे काम चलाना पड़ता था, इसलिए मैंने Boya M one mic purchase किया। तो यार आपको ये माइक ज्वाइन किया तो आपको बहुत क्लोज़ आना पड़ता है शूट करने के लिए, इसमें ज़्यादा इको नहीं होता है, साउंड क्वालिटी आपको अच्छी मिलती है। पर यार इसकी जो वायर है ना वो बहुत छोटी है और इसका एक प्रॉब्लम है, आपने मोबाइल को जो बैक कवर लगाया है वो बैक कवर लगाया होगा तो आपको उसको निकालना होगा, नहीं तो ये जो इसका प्लग होता है ना वो मोबाइल के जॉइन नहीं होता है। तो इस माइक की ये दिक्कत है। तो अभी मैं ये माइक फिर से हटा देता हूँ और Boya M one mic आपको कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो अभी आप देख सकते हो मैंने Boya M one mic connect किया है और मैं कितने दूर तक आ सकता हूँ। इसकी जो वायर है ना वो बहुत लंबी है, तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसकी साउंड क्वालिटी भी अच्छी है और मैं बहुत दूर आके भी शूट कर सकता हूँ। जैसे कि ये माइक मेरे पास था तो मुझे क्लोज रेंज में ही शूट करना पड़ता था, क्योंकि बहुत दिक्कत होती है माइक से। तो मैंने जो Boya M one mic purchase किया, इसकी साउंड क्वालिटी आप सुन सकते हो। अभी मैं प्लग फिर से मोबाइल से निकाल देता हूँ Boya M one mic का और मोबाइल की साउंड क्वालिटी आपको दिखा देता हूँ। तो जैसे कि
जैसे कि मैंने अभी प्लग निकाल दिया और मैं मोबाइल के बहुत दूर हूँ, तो मेरी आवाज़ आपको नहीं सुनाई देगी इतनी अच्छी, और जो बाजू का साउंड है ना वो बहुत इको हो रहा है, जैसे कि आप सुन सकते हो, और मेरा आवाज़ आपकी तरफ इतना पहुंच भी नहीं रहा है। तो अभी मैं फिर Boya M one mic को कनेक्ट कर देता हूँ मोबाइल से। और
तो जैसे कि मैंने Boya M one mic को फिर से कनेक्ट किया मोबाइल को, तो मैं बहुत दूर खड़ा हूँ मोबाइल से, जैसे कि आप देख सकते हो, और आपको आवाज़ साइड का इको नहीं हो रहा है। मेरी जो अभी मैं जो इधर से बोल रहा हूँ इसमें कोई एडिटिंग नहीं है, जो ओरिजिनल साउंड है वही है। तो आप देख सकते हो कि कितनी अच्छी क्वालिटी आपको Boya M one में मिलती है। तो अभी मैं क्लोज़ आके बताता हूँ आपको। तो यार इसकी जो वायर है ना वो बहुत बड़ी है, तो आपको यार इससे थोड़ी परेशानी हो सकती है, क्योंकि बहुत बड़ी वायर है तो आपको संभालने में थोड़ी दिक्कत आ सकती है। तो जैसे कि मैंने Boya M one mic की साउंड की, मोबाइल की ऑडियो रिकॉर्ड की, और जो ये माइक है मेरे पास इसका साउंड रिकॉर्ड की, आपको इस माइक की और मोबाइल की जो ऑडियो रिकॉर्ड रिकॉर्ड होता है उसका रिव्यू मैंने आपको दे दिया है। और आपको वीडियो कैसा लगा यार आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ यार, कमेंट सेक्शन आप खाली छोड़ के जाते हो। ये वीडियो मैंने आपके लिए बनाया, आप एक यूट्यूब चैनल बनाते हो, यूट्यूब पे यार ब्लॉगिंग चैनल है अपना, तो आपके लिए Boya M one mic सबसे बेस्ट है। आप बहुत दूर जाके शूट कर सकते हो, जैसे कि मैंने आपको दिखाया आप कितने दूर तक जाके शूट कर सकते हो। और आप ये माइक परचेस नहीं करना चाहते तो यार Amazon और Flipkart के, Flipkart पे ऐसे बहुत सारे माइक है जो आपको सौ, ढाई सौ या दो सौ रुपये में मिल जाएंगे, आप उसे परचेस कर सकते हो। और आप अगर Boya M1 mic को परचेस करना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप Amazon या Flipkart से परचेस कर सकते हो। इसकी प्राइस कम ज़्यादा होती है तो आप इसे परचेस कर सकते हो। तो यार वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके जाना, और चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को ऑल पे क्लिक करना, ताकि जैसे मैं वीडियो अपलोड करूँ मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके स्क्रीन पे पहले आए। तो यार आज के वीडियो में इतना ही। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, जय महाराष्ट्र, वंदे मातरम।